Shahrukh Khan को बॉलीवुड का रोमांस किंग कहा जाता है। उन्होंने अपने करियर ग्राफ में इतनी रोमांटिक मूवीज की हैं, इतने सिजलिंग लवर्स के अवतार निभाए हैं, इतनी प्रेम कहानियों को पर्दे पर उतारा है कि बॉलीवुड में उनका एक नाम लव गुरु भी है। लेकिन हाल ही में पठान और जवान के बाद Shahrukh को एक्शन किंग का भी तबका मिल गया। लेकिन वो कहते हैं ना कि ओल्ड is gold, पुराना चाहे कितना ही ओल्ड फैशन क्यों ना हो जाए, लेकिन हमेशा तरोताजा रहता है। अब Shahrukh के ओल्ड स्टाइल को राजकुमार हिरानी जिंदा करने जा रहे हैं। किंग खान और हिरानी की अगली फिल्म Dunki में Shahrukh फुल रोमांटिक और ओल्ड फॉर्म में नजर आने वाले हैं। वेल वेल वेल, आपने एकदम सौ प्रतिशत सच सुना है। Dunki में आपको Shahrukh का पुराना वाला रोमांटिक अवतार दिखाई देने वाला है और इस रोमांस वाले एंगल में Shahrukh का साथ देने वाली है Taapsee पन्नू। हालांकि अब आप सोच रहे होंगे कि इसमें क्या नया है। ये तो पहले से ही सबको पता है कि मूवी में Shahrukh Taapsee के साथ रोमांस करने वाले हैं, दोनों का लव एंगल देखने को मिलने वाला है। तो देखिए, बात कुछ ऐसी है कि पहले कहा गया था कि Dunki ऐसे प्रवासियों और उनकी परेशानियों की कहानी है जो बेहतर जिंदगी की तलाश में विदेश जाते हैं। Dunki का रिलेशन कनाडा से भी बताया जा रहा था, जिसमें एक हीरो अवैध यानी इलीगल प्रवासी के रूप में चला तो जाता है, मगर फिर किसी भी हाल में वापस देश लौटना चाहता है। लेकिन अब कहानी में एक ट्विस्ट है। सोर्स के हवाले से मीडिया में कहा गया है कि फिल्म का कनाडा से कोई लेना देना है ही नहीं, बल्कि ये एक संवेदनशील यानी कि बेहद ही सेंसिटिव लव स्टोरी होने वाली है। Portal box office world wide ने अपने सोर्स के हवाले से कहा है कि Dunki में Shahrukh और Taapsee के किरदारों के बीच रोमांटिक ट्रैक है। दोनों पर एक लव सॉन्ग भी फिल्माया गया है। इस खबर के बाहर आने के बाद से फैंस ने अलग ही लेवल की थ्योरी बना डाली है Dunki की दुनिया को क्रिएट करने के लिए। दर्शकों का मानना है कि Taapsee की शादी विदेश में किसी दूसरे लड़के के साथ हो रही होगी और अपने प्यार को बचाने के लिए Shahrukh इलीगल तरीके से अब्रॉड जाएंगे और फिर यहां से एक बेहद ही स्ट्रॉन्ग एम के साथ कहानी शुरू होगी और कहानी के एंड में एक पावरफुल मैसेज डिलीवर किया जाएगा। हालांकि फैंस की इन थ्योरीज में कितनी सच्चाई है और कितनी नहीं, इस पर अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता। ये तो फिल्म से कोई मटेरियल आने के बाद ही पता चलेगा कि वाकई Dunki की कहानी का Taapsee की शादी से और Shahrukh के इलीगल विदेश जाने से कुछ लेना देना है भी या नहीं। आपका वैसे इस एंगल पर क्या कुछ कहना है, क्योंकि कहानी का बहुत बड़ा फोकस Shahrukh और Taapsee का रिश्ता और उनकी लव स्टोरी पर रहने वाला है, तो आपके हिसाब से इस थ्योरी में कितना दम है? शेयर कीजिएगा अपने जवाब नीचे कॉमेंट सेक्शन में।
बॉलीवुड की latest news, gossip, film reviews, song reviews के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल crazy 4 Bollywood को। And yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चैनल पे आई कोई भी नई इंफॉर्मेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएं।